हाई गैस वेलकम बैक टू माई चैनल मैं हूँ चारू और आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल कनकुरिया चारू में दोस्तो आज मैं आप सभी लोगों को जेड स्कॉयर में दीपा वाली की डेकोरेशन दिखाने आई हूँ आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा तो चलिए देर ना करते हुए अंदर डेकोरेशन देखते हैं दोस्तो ये है मॉल के बाहर का व्यू जहां पर इंट्री पॉइंट दिया गया है तो वीडियो के थूँ आप सब देख सकते हैं यहां पर ताजे फूलों से पूरी डेकोरेशन की गई है जो कि बहुत ही अच्छी लग रही है और इंट्री पॉइंट पर चेकिंग लगी हुई है जो कि हमेशा हर मॉल पर लगी होती है तो आईए चेकिंग करा करके सीधे अंदर इंटर करते हैं तो फ्रेंड्स देख सकते हैं काफी ज़दा सुजावट है और बहुत सारे लोग भी आए हुए है तो बने रहीएगा जैसा कि दोस्तों आप सब जानते ही हैं कानपूर के जडि स्कॉयर मॉल में हर फेस्टिवल पर एक अलगी थीम पर डेकोरेशन होती है तो यहाँ पर देख सकते हैं दिवाली थीम रखी गई है और इस दिवाली पर देख सकते हैं यहाँ पर कैसी डेकोरेशन करी गई है आपको बहुत सारी डेकुरेशन अभी भी दिखानी है यह देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर जितने भी औरेंज फिंग कलर के लग रहे हैं यह सारे लेंप हैं जो कि नाइट में बहुत अच्छा व्यू लगने वाला है और अगर बात करूं मैं डेकुरेशन की तो आप त यहाँ पर देखिए यह हैपी दिवाली का भी इन्होंने डेकुरेशन किया हुआ है बहुत ही गजब का है इसका भी मैं आपको टॉप व्यू भी दिखाऊंगी अभी फिलाल यहाँ पर नीचे से देख लिजे यह ग्राउंड फ्लोर का है तो देख सकते हैं काफी अच्छा हेवी जूमर है बहुत ही बड़ियां एक नंबर आएए फ्रेंड्स आपको मॉल के आगे का भी हिस्सा दिखाती हूं कि वहाँ डेकुरेशन किस प्रकार से की गई है फ्रेंड्स यह वीडियो है दिवाली वाले दिन का जिहां फ्रेंड्स 24 अक्टूबर का जो भी लोग 24 अ के माध्यम से कानपूर के ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो हमेशा देखने को मिलते रहेंगे साथ ही मैंने कानपूर के और भी वीडियो डाले हैं जैसे कि बारा देवी मंदिर बहुत सारे टेंपल के वीडियो बहुत सारे मार्केट के वीडियो तो उन्हें जरूर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई